हेलो माय डियर फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Pathmaker में। मेरा नाम है सौरभ और दोस्तों सुबह के नौ बज चुके समय हो चुका है हमारी gk boost up series का। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर एक हमारे सामने है, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में पंचायती राज के बारे में बताया गया है? हमारे पास चार ऑप्शन है, अनुसूची ग्यारह, अनुसूची दो, अनुसूची दस या फिर अनुसूची नौ। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, अनुसूची ग्यारह में बताया गया है पंचायती राज के बारे में। देखिए दोस्तों, अगर हमसे आर्टिकल पूछ लिया जाता है कौन से आर्टिकल में पंचायती राज के बारे में बताया गया, तो बताया गया दोस्तों आर्टिकल फोर्टी में। ठीक है, कल ही दोस्तों मैंने आपको बताया था अनुसूची दो में, अनुसूची दो में क्या बताया गया, अगर आपको वो पता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। देखिए दोस्तों अनुसूची नौ में बताया गया भूमि सुधार अधिनियम के बारे में, और अगर दोस्तों हम बात करें अनुसूची दस के बारे में तो ये इसमें बताया गया दोस्तों दल बदल का प्रावधान। ठीक है, और दोस्तों ये पंचायत के बारे में मैंने आपको एक क्वेश्चन और बताया है कि सबसे पहले पंचायत किस राज्य में बनी थी, तो दोस्तों वो बनी थी राजस्थान के नागौर डिस्ट्रिक्ट में, और उसके बाद कहाँ बनी थी दोस्तों, उसके बाद बनी थी आंध्र प्रदेश में। ठीक है, दो की ओर बढ़ते हैं। नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष मतलब कि एक्स ऑफिशियो चेयरमैन के रूप में किन्हें नियुक्त किया जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन है दोस्तों, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या फिर गृह मंत्री। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, प्रधानमंत्री को नियुक्त किया जाता है दोस्तों नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष, मतलब कि इनके लिए कोई अलग से चुनाव नहीं करवाया जाता, जो भी हमारे देश के प्रधानमंत्री होते हैं वो अपने आप ही किसके चेयरमैन बन जाते हैं, नीति आयोग के। ठीक है दोस्तों, नीति आयोग जो कि एक दोस्तों नया नाम है किसका, योजना आयोग का। योजना आयोग की स्थापना दोस्तों मैंने आपको बता रखा है सन 1950 में 15 मार्च को की गई थी। कब की गई थी दोस्तों? 15 मार्च 1950 को। दोस्तों इसका नाम बदलकर नीति आयोग जो किया गया वो किया गया दोस्तों 1 जनवरी 2015 को। ठीक है, कब किया गया दोस्तों? 1 जनवरी 2015 को किया गया था नीति आयोग का नाम बदल, सॉरी योजना आयोग का नाम बदल करके नीति आयोग। दोस्तों ये नीति लिखी हुई है दोस्तों एन आई टी आई, इसकी जो फुल फॉर्म होती है दोस्तों होती है national institution for transforming India. Question number तीन है, वित्त आयोग के बारे में किस अनुच्छेद में बताया गया? हमारे पास चार ऑप्शन है, अनुच्छेद पिछहत्तर में, अनुच्छेद छिहत्तर में, अनुच्छेद 280 में या फिर अनुच्छेद 180 में। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग मतलब कि दोस्तों फाइनेंस कमीशन के बारे में बताया गया है। दोस्तों वित्त आयोग की स्थापना 1951 में की गई थी और इसको जो पहले जो अध्यक्ष थे दोस्तों वो कौन बने थे, वो बने थे दोस्तों इसके केसी नियोगी। दोस्तों अगर हम आज की बात करें, पंद्रह वित्त आयोग अभी चल रहा है और इसके जो अध्यक्ष है दोस्तों वो कौन है, वो है एन के सिंह। ठीक है, कौन है दोस्तों? एन के सिंह। अब हम बात करते हैं दोस्तों वित्त, ये अनुच्छेद पिछहत्तर जो लिखा है इसके बारे में और अनुच्छेद छिहत्तर लिखा है इसके बारे में। देखिए दोस्तों अनुच्छेद पिछहत्तर के तहत क्या होता है दोस्तों, लोकसभा मंत, मतलब मंत्री परिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। और आर्टिकल 76 के तहत क्या होता है दोस्तों? आर्टिकल 76 के तहत महान्यायवादी मतलब कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के पद के बारे में बताया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार है, आराम हराम है नारा किसके द्वारा दिया गया था? हमारे पास चार ऑप्शन है, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, दयानंद सरस्वती या फिर रविन्द्रनाथ टैगोर। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन बी जवाहरलाल नेहरू के द्वारा ही दिया गया था आराम हराम है का नारा। गौतम बुद्ध के द्वारा सबसे ज़्यादा उपदेश कहाँ दिए गए थे? हमारे पास चार ऑप्शन है, श्रावस्ती में, लुम्बिनी में, कुशीनगर में या फिर सारनाथ में। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, श्रावस्ती में ही दोस्तों गौतम बुद्ध जी के द्वारा सबसे ज़्यादा उपदेश दिए गए थे। देखिए दोस्तों लुम्बिनी लिखा हुआ ये उनका जन्म स्थान है। कुशीनगर लिखा है दोस्तों यहाँ पे इनका महापरिनिर्वाण मतलब कि इनकी मृत्यु हुई थी। देखिए दोस्तों सारनाथ से रिलेटेड क्या था? सारनाथ में गौतम बुद्ध जी ने अपना प्रथम उपदेश दिया था, ठीक है। सारनाथ में प्रथम उपदेश दिया था। श्रावस्ती में दोस्तों सबसे ज़्यादा उपदेश दिए थे। लुम्बिनी में इनका जन्म स्थान हुआ था और कुशीनगर दोस्तों इनका महापरिनिर्वाण मतलब कि यहाँ पे इनकी मृत्यु हुई थी। क्वेश्चन नंबर छह दोस्तों, कोबाल्ट का अयस्क निम्न में से कौन है? हमारे पास चार ऑप्शन है, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, स्मेल्टाइट या फिर मिलेराइट। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, स्मेल्टाइट होता है दोस्तों कोबाल्ट का अयस्क और मतलब कि ये दोस्तों मैग्नेटाइट और हेमेटाइट लिखे हैं दोस्तों, ये किसके होते हैं? मैग्नेटाइट और हेमेटाइट होते हैं दोस्तों आयरन के, ठीक है। किसके दोस्तों? आयरन को। ये मैंने आपको GK boost up series के माध्यम से बता रखा है दोस्तों। जो मिलेराइट होता है ये किसका होता है? ये मिलेराइट जो होता है दोस्तों वो होता है किसका? ये होता है दोस्तों निकेल का। किसका? ये होता है दोस्तों निकेल का, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सात है, कांग्रेस पार्टी का विलय किस अधिवेशन के दौरान हुआ था? हमारे पास चार ऑप्शन है, लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस, सूरत अधिवेशन 1907, लखनऊ अधिवेशन 1916 या फिर बॉम्बे अधिवेशन अठारह सौ पिचासी। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, लखनऊ अधिवेशन 1916 में कांग्रेस पार्टी का विलय हो गया था। मैंने आपको कल ही बताया था दोस्तों, सूरत अधिवेशन 1907 में कांग्रेस पार्टी का विभाजन हो गया था नरम दल और गरम दल में, जिसकी अध्यक्षता दोस्तों किसकी, किसके द्वारा की गई थी? की गई थी दोस्तों रास बिहारी बोस के द्वारा। और जो दोस्तों लखनऊ का अधिवेशन हुआ था 1916 में, इसमें फिर दोबारा से कांग्रेस पार्टी जुड़ गई थी, एक ही हो गई थी। और दोस्तों इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? ये करी गई थी दोस्तों अंबिका चरण मजूमदार जी के द्वारा, ठीक है। बॉम्बे अधिवेशन दोस्तों इस जो कांग्रेस पार्टी का गठन हुआ था अठारह सौ पचासी में, इसका सबसे पहला जो इसकी मीटिंग हुई थी वो हुई थी बॉम्बे में। और दोस्तों इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? वो की गई थी दोस्तों व्योमेश चंद्र बनर्जी के द्वारा। और दोस्तों इसकी अध्यक्षता तो व्योमेश चंद्र बनर्जी के द्वारा की गई थी, लेकिन इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? वो की गई थी दोस्तों एलन ऑक्टेवियन ह्यूम के द्वारा। ये दोस्तों लाहौर अधिवेशन लिखा है, ये सन उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था और इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? ये की गई थी दोस्तों जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। और इसी में पहली बार पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ की ओर बढ़ते हैं, बातें कम काम ज़्यादा प्रमुख नारा किसके द्वारा दिया गया था? हमारे पास चार ऑप्शन है, महात्मा गांधी, संजय गांधी, राजीव गांधी या फिर इंदिरा गांधी। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन बी संजय गांधी के द्वारा ही दिया गया था, बातें कम काम ज़्यादा नारा।
क्वेश्चन नंबर नौ है, चौक पूर्णा किस राज्य की प्रमुख लोक कला शैली? हमारे पास चार ऑप्शन है, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार या फिर गुजरात। इसका सही आंसर है दोस्तों जो चौक पूर्णा है ये दोस्तों उत्तर प्रदेश की लोक कला शैली, प्रमुख लोक कला शैली है। लोक लेखा समिति का गठन कब किया गया था, मतलब कि पब्लिक अकाउंट कमेटी का गठन। हमारे पास चार ऑप्शन है, अठारह सौ पचासी, उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ साठ या फिर उन्नीस सौ बाईस। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी उन्नीस सौ इक्कीस में ही किया गया था दोस्तों लोक लेखा समिति का गठन, जिसमें मैंने आपको दोस्तों बताया था इसमें बाईस मेंबर होते हैं और दोस्तों जो कि पंद्रह लोकसभा से और सात राज्यसभा से चुने जाते हैं। और दोस्तों जो इसका लीडर होता है वो मेनली किसका, मतलब कि कहाँ से चुना जाता है, वो चुना जाता है दोस्तों अपोजिशन पार्टी से, मतलब कि जो विपक्ष पार्टी होती है उसी में से कोई ना कोई चुना जाता है लोक लेखा समिति का अध्यक्ष। और दोस्तों आज प्रेजेंट में अगर हम बात करें तो लोक लेखा समिति के जो अध्यक्ष हैं वो हैं अधीर रंजन चौधरी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है दोस्तों, राजाजी नेशनल पार्क मतलब राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? हमारे पास चार ऑप्शन है, राजस्थान, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश या फिर हिमाचल प्रदेश। इसका सही आंसर है दोस्तों राज, राजाजी नेशनल पार्क कहाँ पे? उत्तराखंड में है। क्वेश्चन नंबर बारह दोस्तों, प्याज का लाल रंग किसके कारण से होता है? हमारे पास चार ऑप्शन है, लाइकोपिन, कैप्साइसिन, कैप्सेंथिन या फिर एंथोसाइनिन। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन डी एंथोसाइनिन के द्वारा ही होता है दोस्तों प्याज का लाल रंग। दोस्तों लाइकोपिन लिखा हुआ है, इसके द्वारा होता है दोस्तों टमाटर का लाल रंग। कैप्साइसिन लिखा हुआ है दोस्तों, इसमें ये इसका मतलब ये किसके कारण होता है? कैप्साइसिन जो होता है दोस्तों ये मिर्च में चरपराहट का कारण होता है। ये कैप्सेंथिन लिखा है दोस्तों, मिर्च का जो लाल रंग होता है वो कैप्सेंथिन के कारण होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, ब्राजील के घास के मैदानों को किस नाम से जाना जाता है? हमारे पास चार ऑप्शन है, पटाना, पॉकलैंड, कंपोज या फिर सवाना। देखिए दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी कंपोज। कंपोज ही कहा जाता है दोस्तों ब्राजील के घास के मैदानों को। देखिए दोस्तों पटाना कहते हैं श्रीलंका के घास के मैदान को, और दोस्तों जो सवाना लिखा है और ये पॉकलैंड लिखा है, ये मैंने आपको GK boost up series के माध्यम से बता रखा है दोस्तों। अगर आपको याद है तो आप पॉकलैंड और सवाना के बारे में बताइएगा कि ये कि यहाँ के कहाँ के घास के मैदानों को इस नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, सोमनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? हमारे पास चार ऑप्शन है दोस्तों, गुजरात में, राजस्थान में, ओडिशा में या फिर केरल में। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, गुजरात में स्थित है सोमनाथ का मंदिर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है दोस्तों, अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? हमारे पास चार ऑप्शन है, लाहौर, दिल्ली, सासाराम या फिर सिकंदरा। इसका सही आंसर दोस्तों अकबर का जो मकबरा है वो कहाँ है? सिकंदरा में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सोलह दोस्तों, गोल क्रांति का संबंध किससे? हमारे पास चार ऑप्शन है, अंडे, कपास, आलू या फिर चमड़ा। इसका सही आंसर है दोस्तों जो गोल क्रांति है वो संबंधित होती है आलू से। क्वेश्चन नंबर सत्रह है दोस्तों, पोस्ट का पूर्ण रूप क्या है? हमारे पास चार ऑप्शन है, power on self testing, power of self test, power on self test, power on superior testing. इसका सही आंसर है दोस्तों option C, power on self test, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह दोस्तों, इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाला प्रथम भारतीय समाचार पत्र कौन सा है या फिर उसका नाम क्या है? हमारे पास चार ऑप्शन दोस्तों, Nav Bharat Times, the Hindu, Hindustan Times या फिर नवोदय टाइम्स। इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन बी, द हिंदू ही दोस्तों इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाला प्रथम भारतीय समाचार पत्र था।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है दोस्तों, हाल ही में भारत और अमेरिका के बीच टू प्लस टू वार्ता कहाँ आयोजित की गई? हमारे पास चार ऑप्शन है, वॉशिंगटन डीसी, नई दिल्ली, न्यूयॉर्क या फिर जम्मू एंड कश्मीर। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी, न्यू दिल्ली में ही की गई थी दोस्तों अमेरिका और भारत के बीच टू प्लस टू वार्ता। क्वेश्चन नंबर बीस है दोस्तों, हाल ही में किस राज्य ने डिजिटल लाइब्रेरी की शुरुआत की है? हमारे पास चार ऑप्शन है, उत्तर प्रदेश, गुजरात, केरल या फिर पंजाब। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश ने स्टार्ट करी है डिजिटल लाइब्रेरी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस दोस्तों, आपको इसका आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है, कांग्रेस पार्टी का विभाजन किस अधिवेशन के दौरान हुआ था? कल दोस्तों हमने आपसे पूछा था डीबीएमएस का पूर्ण रूप क्या है। इसका सही आंसर था दोस्तों डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है दोस्तों। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा, हमें आपकी कमेंट का इंतजार रहेगा। चलिए दोस्तों विदा लेते हैं, अब आपसे मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, जय हिंद जय भारत।